नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
आज लौटेंगे Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस गुरुवार को दिल्ली से Ranchi लौटेंगे। वह 2 सितंबर को दिल्ली गए थे। पूरे राज्य की निगाहें राजभवन की ओर है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में राज्यपाल का आदेश आना है। भारत निर्वाचन आयोग ने राज्यपाल को अपना परामर्श भेज दिया है। इधर सरकार से लेकर यूपीए गठबंधन में शामिल दल लगातार राज्यपाल से फैसला सुनाने का आग्रह कर रहा है। यूपीए का एक प्रतिनिधिमंडल भी पिछले दिनों राज्यपाल से मिला था और जल्द फैसला सुनाने का आग्रह किया था ताकि राज्य में राजनीतिक अनिश्चितता दूर हो सके। जेएमएम के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा था कि जो भी फैसला हो राज्यपाल बताए, हम जवाब देने के लिए तैयार हैं। Jharkhand में 25 सितंबर को नर्सिंग प्रवेश परीक्षा। Jharkhand के सरकारी नर्सिंग स्कूल में संचालित एएनएम तथा जीएनएम पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 25 सितंबर को होगी। इसी तरह बीएससी नर्सिंग में भी नामांकन के लिए भी अलग प्रवेश परीक्षा इसी दिन होगी। दोनों प्रवेश परीक्षाओं में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया गुरुवार से शुरू हो गई है। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद ने ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम समय सीमा 14 सितंबर निर्धारित की है। पार्षद द्वारा जारी सूचना के अनुसार दोनों प्रवेश परीक्षाओं के लिए भरे गए ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन 15 सितंबर तक हो सकेगा। बता दें, प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों को Jharkhand का स्थानीय निवासी होना अनिवार्य है। इसके साथ प्रवेश परीक्षा के लिए Ranchi, धनबाद, पलामू, जमशेदपुर तथा dumka में केंद्र बनाए जाएंगे। Jharkhand में एक लाख लोगों को मिलेगा रोजगार, पांच कोल ब्लॉक होंगे शुरू। Jharkhand में इस वर्ष के अंत तक पांच नए कोल ब्लॉक चालू होने वाले हैं। इनके चालू होने से न केवल रोजगार सृजन होगा बल्कि सरकार के राजस्व में भी भारी इजाफा होगा। बता दें, केंद्र और राज्य सरकार मिलकर इन कोल ब्लॉक को चालू करने के प्रयास में जुटी हुई है। जितने भी प्रकार के क्लियरेंस हैं उनमें खान विभाग, वन विभाग व प्रदूषण नियंत्रण विभाग द्वारा तेजी से काम किया जा रहा है। केंद्र सरकार ने सोमवार को समीक्षा बैठक में भी कोल ब्लॉक को ऑपरेशनल करने में राज्य सरकार से मदद की अपील की है। इधर विभाग द्वारा भी नियमित रूप से कोल ब्लॉक की समीक्षा की जा रही है। वहीं दूसरी ओर कोल ब्लॉक शुरू होने से रोजगार का सृजन होगा, लोगों की स्थिति बदलेगी। हरमू नदी में फेंके सुअर से Ranchi में महामारी फैलने का खतरा। Jharkhand की राजधानी Ranchi के हरमू नदी में दर्जनों मरे हुए सुअर खुलेआम फेंके जा रहे हैं, जिसके बाद इस क्षेत्र में दहशत का माहौल है।
हरमू पुल के नीचे आए दिन पाँच छः सुअर मरे हुए पाए जा रहे हैं, जिसके बाद भी Ranchi नगर निगम की ओर से कोई पहल तक नहीं की जा रही। स्थिति यह है कि इस क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति कम तक हो गई है। बच्चों व अभिभावकों के बीच स्वाइन फ्लू का डर उत्पन्न हो गया है। स्थानीय लोग हर दिन नगर निगम को इसकी सूचना देते हैं, लेकिन कोई नहीं आ रहा। दूसरी ओर स्वास्थ्य विभाग की ओर से भी इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। Ranchi वीमेंस कॉलेज स्नातक फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी। जैक बोर्ड की ओर से इंटर का रिजल्ट जारी करने के साथ ही विभिन्न कॉलेजों में एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है। राजधानी Ranchi की बात करें तो स्नातक के सामान्य कोर्स के साथ साथ वोकेशनल कोर्स में एडमिशन लिया जा रहा है। बता दें, Ranchi के बेहतरीन कॉलेजों में से एक Ranchi वीमेंस कॉलेज दूसरे कॉलेज के मुकाबले लड़कियों के लिए पहली पसंद होती है। यहाँ भी एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है। कॉलेज प्रबंधन दोपहर तीन बजे पहला मेरिट लिस्ट जारी कर रहा है। वीमेंस कॉलेज प्रबंधन ने अपने वेबसाइट पर मेरिट लिस्ट जारी करने को लेकर सूचना दी है। अपने नोटिफिकेशन में कॉलेज प्रबंधन ने लिखा है कि दोपहर तीन बजे बीए, बीएससी और बीकॉम में एडमिशन की पहली लिस्ट जारी की जाएगी। अग्निवीर में पैंतालीस सौ ने लगाई दौड़, चार सौ पचहत्तर का हुआ चयन। अग्निवीर आर्मी बहाली के तहत Jharkhand की राजधानी Ranchi में पैंतालीस सौ अभ्यर्थी दौड़ में शामिल हुए, जिसमें से चार सौ पचहत्तर लोग सफल हुए। राज्य के 24 जिलों के अभ्यर्थियों के लिए 5 से 22 सितंबर तक Ranchi के मोराबादी स्थित आर्मी ग्राउंड में सेना भर्ती रैली हो रही है। बता दें, कल खूंटी, कोडरमा, पाकुड़ और लातेहार के पैंतालीस सौ अभ्यर्थी दौड़ में शामिल हुए। बहाली निदेशक कर्नल राकेश कुमार ने बताया कि चारों जिला के तिरपन सौ युवाओं ने रजिस्ट्रेशन कराया था, लेकिन पैंतालीस सौ ही आए। गुरुवार को dumka, गढ़वा और जामताड़ा के तिरपन सौ अभ्यर्थियों ने दौड़ में शामिल होने के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। इंस्पायर अवार्ड 2022-23 का रजिस्ट्रेशन जारी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, भारत सरकार व नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन की ओर से इंस्पायर अवार्ड 2022-23 का रजिस्ट्रेशन जारी है। तीस सितंबर तक यूडैश प्राप्त सभी स्कूलों से न्यूनतम पाँच बच्चों को इनोवेटिव आइडिया को अवार्ड के लिए नामांकित किया जाना है। इसके लिए एक जुलाई से लिंक को सक्रिय किया गया है। इधर राज्य से निर्धारित लक्ष्य एक लाख संतावन हज़ार आठ सौ नब्बे में से छः सितंबर तक सिर्फ उनहत्तर सौ बत्तीस का ही नामांकन हुआ है। निर्धारित लक्ष्य को पूरा करने के लिए इकतीस हजार पाँच सौ अठहत्तर स्कूल चिन्हित किए गए हैं। वहीं राज्य नोडल कार्यालय तक सर्वाधिक इनोवेटिव आइडिया बोकारो जिले से सत्रह सौ पचास और खूंटी से ग्यारह सौ पंद्रह पहुंचा है।
Jharkhand में अभी भी 43 लाख लोग निरक्षर। हर साल 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। यह दिन निरक्षरता को समाप्त करने के लिए प्रेरित करता है। हालांकि चिंता की बात यह है कि Jharkhand में अभी भी करीब 43 लाख लोग निरक्षर हैं। ऐसे लोगों के लिए प्रख्यात नाटककार, कलाकार और गीतकार सफदर हाशमी की कविता पढ़ना लिखना सीखो ओ मेहनत करने वालों प्रेरित करती है। इधर सुखद बात यह है कि समाज में कई ऐसे संस्था और लोग हैं जो समाज को शिक्षा के प्रति जागरूक करने में जुटे हैं, साक्षर बनाकर आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सिमडेगा में इलेक्ट्रॉनिक वेट मशीन से राशन की चोरी। सरकार द्वारा किसी भी राशन कार्ड धारक को कम अनाज न मिले, इसको लेकर कई फेरबदल किया गया है। कम अनाज न मिले इसके लिए वेट मशीन एवं पॉस मशीन से कनेक्ट कर पर्ची निकालने के साथ अनाज वितरण करने का निर्देश दिया गया है, परंतु राशन कार्ड धारकों ने इसका भी तोड़ निकाल लिया है। सरकार डाल डाल तो राशन दुकानदार पात पात चल रहे हैं। बता दें, इलेक्ट्रॉनिक वेट मशीन में चावल एवं गेहूं रखकर तौलने के बजाय अब लोहे का बटखारा रखकर कार्डधारियों का अंगूठा लिया जा रहा है। इसी विधि से निर्धारित मात्रा को दिखाया जा रहा है। इसके बाद एक दूसरे तराजू से तौल कर राशन में कटौती भी की जा रही है। गुमला के परदेसिया को सुरक्षा की आवश्यकता। गुमला प्रखंड के खरका गांव निवासी 15 वर्षीय परदेसिया उरांव अनाथ है। बता दें, कुछ साल पहले मां व पिता दोनों की मौत हो गई। मां व पिता के निधन के बाद परदेसिया के पास न रहने के लिए घर है और न ही खाने के लिए अनाज। उसे सरकारी सुविधा भी नहीं मिलती, राशन कार्ड तक नहीं बना है। बता दें, परदेसिया के अनाथ होने पर कुछ मानव तस्कर उसे ठग फुसलाकर दूसरे राज्य ले जाने की प्लानिंग किए हुए हैं। कुछ तस्करों ने उसे दूसरे राज्य चलने के लिए प्रलोभन भी दिया है, परंतु चाइल्ड लाइन की पहल से अब तक परदेसिया मानव तस्करी का शिकार होने से बचा हुआ है। छठी कक्षा का छात्र नहीं लिख सका आवेदन, शिक्षा मंत्री ने शिक्षकों को लगाई फटकार। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने बोकारो के राजकीय मध्य विद्यालय न्यू भागलपुर फुसरो का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान छात्र छात्राओं से पठन पाठन की जानकारी लेते हुए कई सवाल पूछे। छठी क्लास के एक विद्यार्थी को आवेदन लिखने को कहा। आवेदन नहीं लिख पाने पर शिक्षकों को जमकर फटकार लगाई। छात्र छात्राओं और शिक्षक शिक्षिकाओं की उपस्थिति पंजी की जांच की। स्कूल में मेन गेट नहीं लगा होने पर प्रधानाचार्य कृष्ण मुरारी व स्कूल परिसर में स्थित दुर्गा मंदिर कमेटी के अध्यक्ष विजय सिंह से सुझाव लिया। इस दौरान उन्होंने आवश्यक निर्देश दिए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.